हम चैलेंज थोड़े कर रहे हैं, सरकार ही ने चैलेंज किया कि आप आइए अपनी नौकरी गंवा करके नई नौकरी कीजिए। बलि में जिन त्रुटियों की ओर ध्यान आकृष्ट किया गया है याचिका में, उसका जवाब देने के लिए, जिसको काउंटर एफिडेविट कहते हैं, सरकार को समय कोर्ट देता रहा है। ये परंपरा भी है।
शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2023 आने के बाद लगातार विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है, क्योंकि इन लोगों को जो शिक्षक हैं उन लोग का बस यही कहना है कि बिना शर्त राज्यकर्मी का दर्जा मिले, लेकिन सरकार अपने जिद पर अड़ी है, परीक्षा लेकर रहेगी। हाईकोर्ट की सुनवाई 19 जून को होनी थी, 19 जून के बाद अब अगली सुनवाई 29 अगस्त को होनी है। ऐसे में 27 अगस्त तक सारे परीक्षा ले ली जाएगी। तो इन शिक्षकों का क्या आगे का रोल होना है, क्या परीक्षा देंगे या नहीं देंगे, इन सारे मुद्दे पर बात करने के लिए बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव Shatrughan Prasad Singh हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि जिस तरह से लगातार कोर्ट में सुनवाई की जो बातें सामने आई और अगली तिथि जारी कर दी गई है, तो ऐसे में इन शिक्षकों का रोल क्या होगा?
नहीं नहीं, वो न्यायपालिका का जो काम है वह तो अपनी सुविधा के मुताबिक, चूँकि पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों वहाँ रहते हैं, सरकार के भी रहते हैं एडवोकेट जनरल, और जो पिटिशनर हैं उनके भी वकील रहते हैं। और पहली बार जब सुनवाई के लिए ग्रीष्मावकाश के बाद कोई याचिका आती है तो कोर्ट सरकार को अपनी बात कहने, जो कुछ उसमें लगाया गया है आरोप सरकार वो नियमावली में जिन त्रुटियों की ओर ध्यान आकृष्ट किया गया है याचिका में, उसका जवाब देने के लिए, जिसको काउंटर एफिडेविट कहते हैं, सरकार को समय कोर्ट देता रहा है। ये परंपरा भी है, नियम भी है। और याचिका की संख्या आज भी एक याचिका थी, फिर हो सकता है कि कल भी इस सप्ताह में कई याचिका लोग दाखिल करेंगे। इसलिए उनतीस तक उसके भरोसे हम लोग थोड़े बैठने वाले हैं। उसके पहले विधानमंडल का सत्र आ जाएगा, दस जुलाई से चौदह जुलाई तक संभावित है। और हम लोग बैठक कर रहे हैं, तिथि की घोषणा करेंगे कि हम इस नियमावली में जो त्रुटियां हैं, जो विसंगतियां हैं, उसको दूर करके बिना शर्त हमको राजकर्मी का दर्जा दे दे, और कोई दूसरी मांग ही नहीं है। और इसके लिए हम शांतिपूर्वक अहिंसक तरीके से विरोध प्रदर्शन करते रहेंगे।
अगले ही महीने विधानसभा का, का मानसून सत्र शुरू होने वाला और आपने बोला कि प्रदर्शन, तो आप लोग का जो प्रदर्शन होगा वो किस तरह का प्रदर्शन होगा?
राज्य भर के शिक्षकों का जुटान हम करेंगे ना। हमारे बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के जो सदस्य हैं और हमने तमाम प्राथमिक शिक्षक संगठनों से भी बार बार आह्वान किया है, अपील की है, निवेदन किया है कि आम शिक्षकों का हित जो चाहते हैं वे एक ही तिथि को पटना अपने शिक्षकों को बुलावें, ताकि उस समय चार दिनों तक जो विधानमंडल का सत्र चलेगा, कई प्रकार के हैं, ध्यानाकर्षण है, अल्पजुत है, कार्य स्थगन प्रस्ताव है, कई प्रक्रियाएं होती हैं जिसे सरकार पर दबाव, विधानमंडल के माननीय सदस्य जिनका लिखित समर्थन हमको प्राप्त है, उनका तो दबाव पड़ेगा ही। यह एक बहुत बड़ा भरोसा है आम शिक्षकों का, पूरे राज्य के शिक्षकों का।
तो क्या विधानसभा का घेराव करना है?
हाँ, विधानसभा का तो पहले से हमने अनाउंस कर दिया है कि विधानमंडल का जो ही सत्र उसकी अधिसूचना जारी होगी, हम लोग तिथि की घोषणा करेंगे और पूरे राज्य के शिक्षक यहाँ जुटेंगे और अपनी बात हम कहेंगे शिक्षा मंत्री से, माननीय मुख्यमंत्री से, सरकार के पदाधिकारी से कि हमारी मांग मान लीजिए, नहीं तो गंभीर परिस्थिति उत्पन्न हो जाएगी पूरे राज्य में।
तो क्या ये सरकार को एक तरह से कही जाए कि शिक्षक संघ की ओर से एक चैलेंज है?
सरकार को हम चैलेंज थोड़े कर रहे हैं, सरकार ही ने चैलेंज किया कि आप आइए अपनी नौकरी गंवा करके नई नौकरी कीजिए। इस सरकार ही हमको प्रताड़ित कर रही है, अपमानित कर रही है, कि वरीयता का हनन कर रही है। जब उसको नियमावली बनाना था, नए शिक्षकों की बहाली का उन्होंने नियम बना दिया कि बिहार लोक सेवा आयोग, तो हम लोग उसका थोड़े विरोध करते हैं। पुराने शिक्षकों को कहते हैं परीक्षा दीजिएगा तब राजकर्मी का दर्जा। इस शर्त को हम कभी नहीं मानेंगे। आपको बिना परीक्षा बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा देने की घोषणा करनी होगी, नहीं तो हमारा अनवरत प्रतिरोध जारी रहेगा।
तो आपने सुन लिया कि जिस तरह से बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव Shatrughan Prasad Singh ने साफ तौर पर कह दिया है कि अगर बिना किसी शर्त के राज्यकर्मी का दर्जा नहीं मिला तो आने वाले जो मानसून सत्र है, जैसे ही मानसून सत्र की जो तिथि जारी होती है तो ये लोग भी जितने भी बिहार के शिक्षक हैं सभी की एक तिथि जारी होगी और विधानसभा का घेराव करेंगे और सरकार को इसके आगे झुकना होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे kashish news के साथ। पटना से अंकिता सिंह की रिपोर्ट।